भाई अब अमिताभ बच्चन, अजय देवगन, रकुलप्रीत सिंह, बोमन ईरानी की फिल्म रनवे 34 थिएटर्स में आ चुकी है। लोगों को यह फिल्म काफ़ी पसंद आ रही है। ट्रेलर देख के तो शायद कहीं ना कहीं लोगों ने फिल्म की एडवांस बुकिंग भी नहीं की थी। एडवांस बुकिंग काफ़ी पुअर थी इसकी, पहले दिन की कलेक्शन भी काफ़ी पुअर थी, लेकिन रिव्यू जिस तरह से इस फिल्म के सामने आए उस तरह से लोग अब इस फिल्म को देखने जा रहे हैं। तो शायद पहले दिन के मुकाबले दूसरे, तीसरे और ईद की छुट्टी पर यह फिल्म अच्छा खासा बिजनेस करेगी, यही अनुमान है। फिल्म का रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा मिला है और मैंने भी फिल्म को देखा है, फिल्म काफ़ी अच्छी बनाई है। अब ये फिल्म अगर आपको थिएटर्स में नहीं देखनी है और आपको इंतज़ार है कि भाई ये फिल्म OTT पर कब आएगी, तो वीडियो को अंत तक देख लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अच्छा सा कमेंट डाल दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं पूरी डिटेल। अब जो रनवे 34 है, ये फिल्म एक ट्रू इवेंट पर बेस्ड फिल्म है। आपने अगर वो स्टोरी पढ़ी हो, सुनी हो, देखी हो तो आपको पता चल जाएगा। अब ये फिल्म थिएटर्स में जाने के मतलब ये फिल्म थिएटर्स में देख सकते हैं। मैं आपको रेकमेंड भी करूंगा कि फैमिली के साथ आप देख लीजिए, लेकिन फिर भी अगर कोई इश्यू कोई हिसाब से आप नहीं देखना चाहते तो OTT पर यह फिल्म Amazon prime पर आएगी। जी हाँ दोस्तों, Amazon prime ने इस फिल्म के डिजिटल राइट्स खरीद लिए हैं। ये फिल्म आपको 10 जून के बाद देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जून महीने में ये फिल्म कंफर्म Amazon prime पर रिलीज़ हो जाएगी, क्योंकि रिलीज़ से 30 से 45 दिन का समय है, तो कंफर्म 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 जून महीने में किसी भी डेट पर ये फिल्म रिलीज़ हो जाएगी Amazon prime पर। जैसे ही मेरे पास कोई कंफर्म अपडेट आएगी कि भाई कितनी तारीख को ये फिल्म जून महीने में Amazon prime पर आएगी, तो वो वीडियो भी बनाकर मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। लेकिन अभी अपडेट यही है, जून महीने में Amazon prime पर रनवे 34 आ जाएगी। बाकी हमारे साथ जुड़े रहिए ऐसी खबरों के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।